नमस्ते, आप देख रहे हैं Vocal News शहडोल, मैं हूं दिनेश वर्मा। आप अक्सर एनजीओ का नाम सुनते हैं जिसका जिसको हम हिंदी में गैर सरकारी संगठन कहते हैं। तो गैर सरकारी संगठन कैसे चलती है और उसको चलाने का क्या प्रावधान है? आप अगर उससे जुड़ना चाहते हैं, यानी आप सेवा देना चाहते हैं या सेवा लेना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या सिस्टम है, क्या उसका नियम है, आइए उनसे जानते हैं। हमारे साथ हैं कल्याणी वाजपेयी जी, जो इस संस्था को चला रही हैं। आइए उनसे जानने की कोशिश करें कि इसको चलाने में क्या किन किन नियमों को और उन तक जो लोग पहुंच पा रहे हैं वो कैसे पहुंच पा रहे हैं। नमस्ते मैम।
नमस्कार आप सभी को। अ, लोग मुझसे मेरी सेवाओं को देखते हुए जुड़ रहे हैं। मेरे पास कोई सरकारी ग्रांट नहीं है और न ही ऐसा कुछ प्रावधान है कि मैं उनको पैसे से मदद कर पाती हूँ। मैं सरकारी जो योजनाएँ हैं शासन की, उसी से जुड़ के, जोड़ के उनको, उनका ज़रूरतों को पूरा कर पाती हूँ। और कोशिश ये रहती है कि जो हमारे अपने समाज सेवी या सहयोगी लोग रहते हैं, उनसे जो भी मदद मिलती है, उसी के सहयोग से हम आप अपने एनजीओ के काम को आगे बढ़ा पाते हैं।
तो आप रजिस्टर्ड एनजीओ हैं? ये एनजीओ रजिस्टर्ड है?
बिल्कुल, ये हम लोग 2008 से वर्क कर रहे हैं और रीवा से हमारा एनजीओ जो है रजिस्टर्ड है।
अच्छा, रीवा से है, लेकिन ये तो शहडोल है, ये शहडोल।
नहीं, ये रीवा से ही हमारा जो फर्म सोसाइटी रहती है, उसी से वहाँ से होता है और सभी के एनजीओ अभी वहीं से हो रहे हैं और यहाँ पे अभी हमारे यहाँ शहडोल में ऐसा
हम्म। अच्छा, सेवा आप यहाँ देती हैं लेकिन रजिस्टर्ड जो है वहाँ से है।
नहीं नहीं, रजिस्टर्ड, रजिस्ट्रेशन वहाँ जो हो हाँ प्रावधान वो रीवा से ही होता है और हम लोग पूरे मध्य प्रदेश में कहीं भी वर्क कर सकते हैं, लेकिन अभी शहडोल और शहडोल संभाग में हमारा कार्य चलता है।
का जो अच्छा, रजिस्ट्रेशन का जो प्रावधान है वो ऐसा ही है।
विशेषकर हम लोग शहडोल में ही सेवाएँ दे पा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे हैंड्स हैं जो हमारा सहयोग करते हैं और शहडोल में ही हो पाता है, बाहर हमारा हो नहीं पाता, इसलिए हम नहीं करते हैं। और बाकी
अच्छा, ये जो पीछे अवार्ड देख पा रहा हूँ, ये इसी सोसाइटी के लिए आप जो चला रही हैं एनजीओ, इसके लिए है?
हाँ एन जी ओज़ के लिए हाँ है। अभी हम लोग ने जो सेवा कार्य अपने कोविड के समय दिए थे, उसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे, हम लोग जैसे राजपूत संगठन है और पत्रकारिता के भी हमको कुछ जो अपने भाई थे उन्होंने भी सम्मानित किया और नेहरू युवा केंद्र से भी अपन जुड़े हुए हैं, संबंधित हैं, तो उन्होंने भी हमको दो बार हमारे जिला स्तरीय कार्य के लिए।
तो ये एनजीओ आप कब आठ दो हज़ार आठ से चला रही हैं, तो क्या उद्देश्य लेकर के चली थी आप?
जब कभी भी किसी को पीड़ित को देखती थी, दिव्यांग को या महिलाओं को या बच्चों को, तो एक मन में उस लगता था कि शायद कहीं कुछ ऐसा हो कि जिससे हम जुड़ के कुछ बच्चों, इन लोग की मदद कर पाएँ। तो सबसे पहले हम, हमने एक 2011 में बिलासपुर का एक एनजीओ था, चेतना परिषद करके, उसमें डॉक्टर्स वगैरह आए थे। उस समय मैंने अपने यहाँ शहडोल में ही एक सेवा दी थी सबसे पहले।
अच्छा ठीक है, आराम आराम से समझते हैं कि आप जब 2008 में ये तय की या रजिस्टर्ड हुई तो फिर कितने लोगों से जुड़ पाए, अब तक कितने लोगों को सेवा मिल पाया?
अभी तक तो मैं, मैंने कभी ऐसा गिना नहीं, नेकी कर भूल जा, इस उस पर चल रही हूँ।
हम्म। हम्म।
और मैं कभी गिनती भी नहीं हूँ और कोई रिकॉर्ड ऐसा विशेष रखती भी नहीं हूँ कि कल को मैं उस पर दावा ठोक सकूँ कि भाई मैंने ऐसा आपके साथ में किया था और आप भी मेरा सहयोग करें।
हाँ, जैसे कुछ ठीक है, तो कुछ ऐसे सिस्टम होंगे ना कि आप उसके उनकी तस्वीरें रखते होंगी या कुछ ऐसा हो जिससे पता चल पाए कि हाँ यहाँ तक आप पहुँच पाई, जिससे कि आपको मदद मिले कि और लोग तक आप पहुँच पाए।
हाँ, मैं ऐसे कुछ हम लोग ने 2011 में भी विकलांग विवाह किए थे तब भी हमारे पास थी और अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, लेकिन बच्चों की तस्वीर हम लोग नहीं खींचते हैं क्योंकि एक ये मन मनाही है शासन की तरफ से और ऊपर से कोर्ट की तरफ से कि हमारे जो नाबालिग बच्चे हैं उनकी हमको फ़ोटो नहीं दिखानी है और हम लोग उस चीज़ को लेके चलते हैं और बाकी बड़े लोग महिलाओं की और उनकी मिलती है।
अगर आप आप तक कोई पहुँचना पाए, यहाँ आपकी आपसे जुड़ना चाहे या सेवा देना चाहे तो कैसे दे पाएगा, कैसे जुड़ पाएगा आपसे?
एक तो माध्यम है हमारा मोबाइल के और विभागों में भी हमारे नंबर लगे हुए हैं, जहाँ भी जिनको ज़रूरत होती है हम अपने आप ऐसे का समय में जैसे कोरोना काल में हम लोग ने मेडिकल कॉलेज में, बस स्टैंड में, जिला अस्पताल में, रेलवे हॉस्पिटल में, हर जगह पे अपना नंबर लगाया हुआ था और लोगों के माध्यम से भी हमारे पास लोग पहुँचते हैं।
हम्म। जो आप वहाँ तक पहुँच पाई वो केवल नंबर है, यानी कि कॉन्टैक्ट नंबर है, या वहाँ जो बोर्ड लगाई होंगी या ऐसा कुछ?
और नहीं, आपस में लोगों को जिनको लाभ मिलता है मेरे से, उनके द्वारा भी एक दूसरे से कह के हमारा सहयोग किया जाता है और उससे लोग हमारे पास पहुँचते हैं।
अच्छा, तो कुछ ऐसी तस्वीरें हैं जो मैं देख पाऊँगा कि आप यहाँ चला रही हैं, जैसे आप नशा मुक्ति का बताई या महिला को आप प्रशिक्षण, महिलाओं को प्रशिक्षण देती हैं, तो वो कौन लोग हैं, कैसे वहाँ तक पहुँच पाए? मैं अगर उनसे बात करना पाऊँ तो कर सक कर पाऊँगा?
हाँ, आप मैं सबसे ज़्यादा आदिवासियों के क्षेत्र में जो कार्य महिला एक आगे बढ़ी हैं जो मेरे साथ 2009 से जुड़ी हुई हैं, तो उनका नाम नीलमतिया बैगा है और वो मैं आज लोग मैं क्या नाम से ये खादी ग्राम की तरफ से जो अनुदान दिया जाता है उसको लेके उन्होंने सिंचाई सिंचाई और खेती और ऐसे चीज़ों पे आगे बढ़ी, फल का काम करा, सब्जियों का काम किया और इस समय सिलाई का काम करके वो अपना जीविका चला रही हैं और तीन चार महिलाओं को उन्होंने रखा हुआ है। सबसे खुशी की बात यह है।
तो आप महिलाओं को कैस किस तरह से प्रशिक्षण देती हैं, या कोई नशा मुक्ति से चाहे कि बच्चे आजकल हैं कि कम उम्र में वो नेगेटिव लाइन में चले जाते हैं तो उनको कैसे आप प्रशिक्षण देती हैं?
मैं उनसे मिलती हूँ, मिलने के बाद उनकी काउंसलिंग करती हूँ, उनकी स्थिति जानती हूँ, बैकग्राउंड क्या है, बच्चे इस तरफ क्यों बढ़ रहे हैं, कारण क्या है, और उनके घर वालों से भी मिल के बात करती हूँ। फिर उसके बाद निष्कर्ष ये निकलता है कि कहीं ना कहीं बच्चे भटकाव में हैं, लोगों का भटकाव ज़्यादा है, वो उस चीज़ के दुरुपयोग को नहीं जान पा रहे हैं, पर क्या हो रहा है, बहकावे में आके उस तरफ बढ़ जाते हैं।
हम्म।
और उसके बाद फिर जब हम लोग काउंसलिंग करते हैं, उनको बताते हैं, उनके स्वास्थ्य के बारे में बताते हैं, तो कुछ बच्चे इस चीज़ को, जो बच्चे समझते हैं वो अच्छे से हमारे सहयोग में रहते हैं और साथ में रहते हैं, उनको बढ़ा के हम लोग उनके स्कूलों में फिर से पहुंचा देते हैं।
प्रशासन की तरफ से किस तरह की मदद मिलती है आपको? क्योंकि ये कहा जाता है कि अगर ऐसी एनजीओ चलाने की ज़रूरत है तो इसका मतलब है कि प्रशासन की कमी है। तो क्या कमी आप देखती हैं और अगर देखती हैं तो किस तरह का आपको मदद मिल पाता है उनसे?
मदद के लिए तो हम लोग जागरूकता कार्यक्रम वगैरह करते हैं तो उनका सहयोग रहता है हमारे साथ में। फिर भी मैं चाहूँगी एक नशा मुक्ति मुक्ति केंद्र हमारे शहडोल में होना चाहिए और समय समय पर अवेयरनेस प्रोग्राम्स होने चाहिए। और योग योग हमारे पास योगाचार्य जी हैं, उनके उन्होंने इस क्षेत्र में बहुत अच्छा काम किया हुआ है और योग से कहीं ना कहीं हमारा मन स्थिर होता है, मन स्थिर होता है तो हम उस चीज़ से अलग होने लगते हैं धीमे धीमे। तो ये बहुत बड़ा एक अच्छा वो है, लेकिन कहीं ना कहीं शासन से मैं यही ज़रूर चाहूँगी कि हमारे यहाँ नशा मुक्ति केंद्र अवश्य होना चाहिए, क्योंकि हमारा आदिवासी बहुल क्षेत्र है और यहाँ पे महुआ की बहुतायत है और इनके यहाँ कुछ परंपराएँ होती हैं जिसमें इन इस चीज़ का उपयोग होना बहुत ज़रूरी होता है। और अगर हम विरोध करते हैं तो उनको लगता है कहीं ना कहीं उनकी जो अपनी पुरानी परंपराएँ हैं उनको हम बंद करने की कोशिश कर रहे हैं और उनका मान हानि मतलब ऐसा मन टूटता है।
कितने सदस्य हैं आपके साथ?
हमारे सदस्य बारह महिलाएँ ऐसी हैं कि जो हम लोग समय समय पे कहीं ना कहीं लघु उद्योग से जुड़ने के लिए, जैसे चिप्स पापड़ बड़ी, अगरबत्ती हो गए और सिलाई हो गया, ये चीज़ ऐसी है कि महिलाओं को आसानी से घर में ही अपना कार्य करने में।
तो आप जो विकलांग लोग हैं उनको पेंशन दिलाने का भी काम करती हैं, तो ऐसे कुछ लोगों का नाम बता पाएँगे हाँ जो इसका लाभ ले पाए?
हाँ। अब तुरंत में मुझे नाम मुश्किल हो रहा है, लेकिन बहुत बहुत सारे ऐसे लोग अभी जैसे सबसे पहले तो क्या होता है प्रमाण पत्र, पेंशन तो बात की बात है, क्योंकि प्रमाण पत्र जब बनने होते हैं तो प्रमाण पत्र बनवा के जितने भी लोग आते हैं हमारे पास प्रमाण पत्र बनवा के, और उसके बाद फिर हम उनको उन्हीं से उन्हीं के पूरे डॉक्यूमेंट्स लेके, उसमें डॉक्यूमेंट्स लगते हैं जो उनको लेके सामाजिक न्याय में या जनपद में या नगर पालिका में जमा करा के उनको व्यवस्थित कर पाते हैं।
हाँ, या, याद करना मुश्किल होता है। अच्छा, तो प्रशासन की तरफ से कोई आपको मदद नहीं मिल पाती, या जो लोग आपसे जुड़ना चाहते हैं, मदद देना चाहते हैं, वो उसी माध्यम से जुड़े, कॉन्टैक्ट नंबर है या आप जो बोर्ड बता रही हैं वही एक माध्यम है?
हाँ हाँ, बस वही हमारा कोई माध्यम है कि हम मोबाइल नंबर और हमारे अपने जो पर्सनल सहयोग से लोग रहते हैं, उन्हीं के माध्यम से लोग हमारे पास आते हैं और उन्हीं से हमको सहयोग मिलता है। शासन से हमको ग्रांट कहीं से नहीं है।
ठीक है, तो ये हमारे साथ ही कल्याणी वाजपेयी जी, जो कल्याणी वेलफेयर सोसाइटी के नाम से एक एनजीओ चला रही हैं, और आइए इनसे जुड़िए, इनको मदद कीजिए, या आप मदद लेना चाहते हैं तो आइए यहाँ से जुड़िए। कैमरा साथी लालचंद के साथ दिनेश वर्मा, Vocal News शहडोल।